Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे method of PREPARATION OF SUPPOSITORIES। तो SUPPOSITORIES को किस तरह से बनाया जाता है, किस तरह से उनकी प्रिपरेशन होती है, वो हम सीखेंगे ये VIDEO LECTURE में, और जानेंगे कि जो अलग-अलग टेक्निक से उसको प्रिपेयर किया जाता है, उसका मैन्युफैक्चरिंग होता है, वो हम सीखेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं अलग-अलग मैन्युफैक्चरिंग्स की method and techniques of a suppository. तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android application Google Play Store पर से, एंड अगर आपके पास iPhone है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो आप सबसे पहले समझिए कि SUPPOSITORIES वगैरह क्या होती है। तो स्टार्टिंग के जो लेक्चर्स थे उसके अंदर हमने सीखा कि SUPPOSITORIES जो है वो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म है और उनको स्पेशली बनाया जाता है हमारे बॉडी ओरिफिसेस के अंदर इंसर्ट करने के लिए, जैसे कि रेक्टम कैविटी है, वजाइना, यूरेथ्रा, और वहाँ पे वो बॉडी टेम्परेचर पे मेल्ट होते हैं और रिलीज़ करते हैं उनके अंदर रहा मेडिकेशन। कि जैसे कि ये पैरासीटामोल की SUPPOSITORY होगी तो वो स्पेशली प्रिस्क्राइब की जाएगी फीवर के लिए, कि अगर कोई पेशेंट को फीवर है और टैबलेट या फिर सिरप या फिर इंजेक्शन से उसको ठीक नहीं हो रहा है या फिर उसके लिए वो कंफर्टेबल नहीं रहता, तो उस वक्त आप उसको SUPPOSITORIES देकर भी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। उसी तरह से डाइक्लोफेनेक की जो पेन किलर के तौर पे यूज़ होता है तो उसकी भी SUPPOSITORY यूज़ की जाती है। तो ये SUPPOSITORIES के हमने अलग-अलग टाइप सीखे थे कि रेक्टल SUPPOSITORIES आती है, वजाइनल SUPPOSITORIES होती है कि जिसको हम पेसरीज वगैरह भी कहते हैं, फिर यूरेथ्रल SUPPOSITORIES होती है कि जिसको यूरेथ्रल बॉगिस भी हम कहते हैं, नज़ल SUPPOSITORIES आती है जिसको नज़ल बॉगिस कहा जाता है, और जो ईयर्स के लिए SUPPOSITORIES आती है उनको ईयर कॉन्स वगैरह कहा जाता है। फिर उनके शेप हमने सीखे थे और कितनी साइज एंड वेट के अंदर होता है। फिर हमने जाना SUPPOSITORY बेस के बारे में कि ऐसे एक्सिपिएंट की जो SUPPOSITORY के प्रिपरेशंस के अंदर यूज़ किए जाते हैं वो हाइड्रोफिलिक भी होते हैं, हाइड्रोफोबिक भी होते हैं, और इनकी कैपेसिटी या फिर जो प्रॉपर्टी ऐसी होती है कि जो बॉडी टेम्परेचर मतलब कि 37 डिग्री सेल्सियस पे आसानी से हो जाता है मेल्ट।
कि समझो कि ये suppository जब आप बॉडी कैविटीज़ के अंदर इंसर्ट करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे डिज़ोल्व हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा और उसके अंदर रहे जो मेडिकेशन है वो रिलीज़ करवाएगा कि जहाँ पे आप उसको इंसर्ट कर देते हो। ये है suppository बेस। फिर हमने suppository बेस का डिटेल क्लासिफिकेशन सीखा कि तीन टाइप के suppository बेस होते हैं। एक ओलियाजिनस बेस होता है कि जिसको हम कहते हैं फैटी बेस, उसके तीन मेन एग्जाम्पल कोकोआ बटर के जिसको थियोब्रोमा ऑयल भी कहा जाता है, synthetic fats and hydrogenated oil. तो ये सभी इंडिविजुअल बेस के बारे में भी हमने समझा कि एक्वियस बेस के जिसके अंदर ग्लिसरोजिलेटिन आता है, सोप ग्लिसरीन, मैक्रोगोल के जिसको पीईजी मतलब कि पॉलीथिलीन ग्लाइकोल हम कहते हैं, इमल्सिफाइंग बेस की जिसको वाटर डिस्पर्सिबल बेस कहे गए हैं और जिसके ये तीन एग्जाम्पल की एक है मासा एस्टरिनम, विटेप्सोल आता है और तीसरा that is a मैसुपॉल। तो ये सब हमने डिटेल में समझ लिया था। तो उसके बाद अब ये सभी को यूटिलाइज करके कि आपने suppository के टाइप समझे, बेस के बारे में समझा, तब उसका यूटिलाइजेशन कैसे करें। तो suppository की जब प्रिपरेशंस होती है तो प्रिपरेशंस के लिए चार अलग अलग ऐसे टेक्निक्स है वो पॉपुलर है कि PREPARATION OF SUPPOSITORIES। तो सबसे इम्पोर्टेंट फर्स्ट टेक्निक जो है that is की हैंड मोल्डिंग टेक्निक जो कहा जाता है और जिसका दूसरा नाम है कोल्ड हैंड शेपिंग। मतलब कि suppository बनाते वक्त जो उसका शेप देना है वो आप अपने हाथ से ही करते, इसलिए यहाँ पे लिखा है कि हैंड मोल्डिंग टेक्निक। तो ये हो गई फर्स्ट टेक्निक। सेकंड टेक्निक को हम देखें तो that is a compression moulding. Compression moulding technique जैसे टैबलेट बनाई जाती है कॉम्प्रेशन से, उस तरह से मोल्ड कॉम्प्रेशन करके ये टैबलेट्स बनाई जाती है। तीसरी टेक्निक है that is pour moulding technique कि जो है फ्यूज़न टेक्निक। यूजुअली ये टेक्निक से लेबोरेटरीज के अंदर स्मॉल स्केल पर suppositories जो है वो बनाई जाती है एंड इंडस्ट्री लेवल पे जो लार्ज स्केल प्रोडक्शन होता है उसके लिए जो ऑटोमेटिक मोल्डिंग मशीन है वो अवेलेबल होती है for the manufacturing of suppositories. तो ये चार मेन टेक्निक्स है कि जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज़ की जाती है suppositories की। तो ये चारों टेक्निक को हम डिटेल में समझेंगे प्रॉपर। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हैंड मोल्डिंग टेक्निक से। तो हैंड मोल्डिंग या फिर कोल्ड हैंड शेपिंग जो उसको कहा जाता है, तो यहाँ पे क्या किया जाता है कि जब आपको काफ़ी स्मॉल स्केल पर प्रोडक्शन करना है, काफ़ी स्मॉल नंबर ऑफ suppositories बनानी है, कि जैसे कि आप इस तरह से ये चार suppositories का जो आपने रोलिंग किया और उसको समझो कि कट करके चार में से आठ या फिर ट्वेल्व जितने आप करते हैं, तो इसे छोटी या फिर काफ़ी साइज में कम स्मॉल स्केल में जब प्रिपरेशंस करनी है तो उस वक्त ये टेक्निक आप यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे डायग्राम देख के आपको एक अंदाजा आया होगा कि जैसे आप खेलने के लिए जो क्लेज वगैरह आते थे उसके अलग अलग शेप्स जो है वो हाथों से बनाते थे। कि लाइक आपने ये स्टार जैसा शेप बनाया है, ये फ्लावर्स बनाए हैं, ये स्ट्रॉबेरी टाइप फ्लेवर जो शेप आपने यहाँ पे डिज़ाइन किया है। तो ऐसे आप शेप्स अपने हाथों से बनाते थे कि जब इस टाइप के ये क्ले मटेरियल्स वगैरह यूज़ करते थे, इवन मिट्टी से भी आप डायरेक्टली अलग अलग शेप्स जो बनाते थे। तो सेम लाइक that कि जो डायरेक्टली आप हाथ का यूज़ करके ही ये suppository बनाते, इसमें ना ही कोई मशीनरी यूज़ होती है, ना ही कोई ऐसे स्पेशल इक्विपमेंट यूज़ होते हैं, जस्ट आपके हाथ को यूज़ करके ही रोलिंग से जैसे आप जो ये suppositories प्रिपेयर करते हैं। तो hand moulding is a very useful when we are preparing a small number of suppositories. तो उसके अंदर सबसे पहले क्या किया जाता है जाता है तो drug is made into fine powder, कि जो भी आपकी ड्रग है, जो भी आपका पाउडर है उसका बनाया जाता है फाइन पाउडर। ये पॉइंट में खास ध्यान रखो कि डायरेक्टली ड्रग आपको यूज़ नहीं करिए कि जब हैंड मोल्डिंग करते हैं तो ड्रग को अच्छे से फाइन पाउडर करना, तो इसके लिए आप उसको मोटर में रख के अच्छे से ट्राइचुरेट कर सकते हैं, तो उससे फाइन पाउडर हो जाएगा उसका, और उसको आप मैस में से भी पास कर सकते हैं कि जिससे अच्छा फाइन पाउडर आपको मिल जाए। Then it is incorporated. Incorporate मतलब कि ये जो फाइन पाउडर आपने कर लिया तो उसको अब मिक्स करना है किसके साथ, into suppository base by kneading with it और बाय ट्राइचुरेशन इनटू मोर्टर। कि मोर्टर के अंदर अब आपको अब जो आपकी ड्रग है उसको प्रॉपर मिक्सअप करना है, और यहाँ पे आप फॉलो करेंगे जियोमेट्रिक डाइल्यूशन की टेक्निक। तो जियोमेट्रिक डाइल्यूशन में क्या होता है कि समझो कि आपने सबसे पहले ली है 50 मिलीग्राम जितनी आपने ड्रग ली है, तो 50 मिलीग्राम ड्रग के साथ आप यूज़ करेंगे 50 मिलीग्राम जितना बेस। तो इसको हम कहते हैं जियोमेट्रिक डाइल्यूशन, कि जितनी आपकी ड्रग रहती है इतना ही आप लेते हैं बेस। तो क्या है कि प्रॉपर ट्राइचुरेशन से ये दोनों का मिक्सिंग तैयार होगा। अब इसका समझो कि आपको टोटल मिलता है 100 मिलीग्राम। तो अब आगे क्या करोगे कि आप ये 100 लिया आपका ये ड्रग एंड बेस का मिक्सचर, अब इसके साथ फिर से आप मिक्स करोगे 100 मिलीग्राम जितना बेस। तो इस तरह से अब 100 प्लस 100 200 होगा, तो फिर ये 200 होगा, उसके साथ फिर से 200 जितना आप जो है वो बेस। तो इस तरह से जो जियोमेट्रिक डाइल्यूशंस होता है उसको फॉलो करके आप जो है वो वन बाय वन इंग्रेडिएंट्स जो है वो इसके अंदर मिक्स करेंगे। और यूजुअली दो ही इंग्रेडिएंट, एक है आपका ड्रग और दूसरा जो है वो बेस। तो इस तरह से प्रॉपर जियोमेट्रिक डाइल्यूशंस को फॉलो करके यहाँ पे हैंड मोल्डिंग के अंदर किया जाता है मिक्सिंग।
तो मिक्सिंग का जो स्टेप है यहाँ पे जो मोर्टर के साथ आप करेंगे कि प्रॉपर ट्राइचुरेशंस जो करेंगे मोर्टर को यूज़ करके, उसके बाद जो थर्ड स्टेप है डायरेक्टली अब प्रॉपर मिक्सिंग हो जाए, उसके बाद the needed मास कि जो मास आपने अच्छे से मिक्स कर लिया है उसको रोल करना है बिटवीन द फिंगर्स। ये खास समझिए कि between the fingers into rod shape unit की ये देखो आप यहाँ पे ये रोड शेप यूनिट जो ये तैयार हो रहा है कि ये वाला एक रोड शेप यूनिट, ये दूसरा वाला, ये third and this is the fourth. ऐसे रोड शेप यूनिट आपको आपके फिंगर्स के बीच में ये मटेरियल को लेकर जो है उसका तैयार करना है and then the rods are cut into the pieces and then one end is pointed. फिर इसको आप जो है वो कट कर सकते हैं कि आसानी से कि लाइक आपका ये तैयार हो गया है तो इसको आप यहाँ से कट कर लीजिए या फिर यहाँ से जितनी आपको साइज़ चाहिए उसके अकॉर्डिंग टू प्रॉपर कट कर सकते हैं और फिर उसका जो एक एंड है वो इस तरह से पॉइंटेड कर देंगे कि एक एंड ऐसा पॉइंटेड और नीचे की साइड ये बेस। तो इस तरह से सिंपल सपोजिटरीज तैयार हो जाएगी हैंड मोल्डिंग टेक्निक से। तो देखो इस तरह से कि आपने सबसे पहले ड्रग लिया है और आपका सपोजिटरी बेस है, तो ये हो गया उसका फर्स्ट प्राइमरी स्टेप कि आपका ये ड्रग है और फिर आपके पास बेस है, दोनों को अच्छे से आप अब सेकंड स्टेज में मिक्स करते हैं कि make powder in mortar and mix कर सकते हैं आप उसको विथ सपोजिटरी बेस। तो ये सेकंड स्टेप हो गया। तीसरे स्टेप में अब क्या हो रहा है कि mixing the drug and base, कि जो ड्रग एंड बेस को जैसे मैंने आपको समझा कि जियोमेट्रिक डाइल्यूशंस को आपको फॉलो करना है कि जियोमेट्रिक डाइल्यूशन सिंपल मैंने आपको समझा कि जितना ड्रग उतना ही बेस, फिर दोनों का जो मिक्सचर होता है उतना ही सेम फिर से बेस लेकर जब तक प्रॉपर आपका ड्रग एंड बेस का मिक्सचर तैयार ना हो जाए तब तक उसको मिक्सिंग किया जाता है। तो वो हो गया जियोमेट्रिक डाइल्यूशन। और ये हो गया उसके बाद चौथा जो स्टेप है दैट इज़ अ रोलिंग, कि उसको अच्छे से आप रोल करते हैं यूजिंग द हैंड. तो ये चार जो स्टेप है सिंपल, उससे ये जो रोल आपका तैयार हो जाता है प्रॉपर सपोजिटरी का, और उसको फिर आप सूटेबल साइज के अंदर अच्छे से कट करके उसका एक एंड जो है वो पॉइंटेड करेंगे और दूसरा जो एंड उसका जो आप बेस बनाएंगे और फिर अच्छे से उसको प्रॉपर पैकिंग कर देंगे। फिर बात आती है कॉम्प्रेशन मोल्डिंग की। तो in this case an instrument known as compression mould is use. Compression mould use किया जाता है कि ये वाला देखो कि ये जो मोल्ड है उसको हम कह सकेंगे कॉम्प्रेशन मोल्ड, कि जिसको, जिसके अंदर सपोजिटरीज जो है वो प्रॉपर कॉम्प्रेस की जाती है।
तो drug is powder and mix with cocoa butter. कि आपकी जो ड्रग है उसको अच्छे से पाउडर की जाती है और फिर उसको कोकोआ बटर का जो बेस है उसके साथ जो है वो मिक्स किया जाता है। कि ये वाला जो फर्स्ट डायग्राम जो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अच्छे से ड्रग और आपका कोकोआ बटर जो है वो प्रॉपर मिक्स कर दिए गए। तो ये first point that is the your first diagram that is your first point. Second देखिए कि the mixture is fill into the chilled cylinder. कि ये वाला देखो मिक्सचर को अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं पोर। तो ये हो गया आपका सेकंड स्टेप कि यहाँ पे मिक्सचर को क्या कर रहे हैं, ये पोर कर रहे हैं into a chilled cylinder and the mixture is press within the cylinder by piston until a pressure is felt. अब यहाँ पे जो है पिस्टन के जरिए तीसरे डायग्राम के अकॉर्डिंग टू उसको अच्छे से जो है वो क्या किया जाता है, प्रेस किया जाता है। तो the suppositories are expel from the cylinder. और फिर यहाँ पे देखो जैसे ही आप ये ओपन कर देते हैं उसको, आपका जो कॉम्प्रेशन मोल्ड था तो ये सपोजिटरीज जो है वो आपको इस तरह से मिल जाती है। उसको केयरफुली आप जो है वो रिमूव कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पे जो है वो कॉम्प्रेशन टेक्निक जो है वो यूज़ की जाती है टू प्रिपेयर द suppository. यहाँ पे जो बेस है उसको मेल्ट नहीं किया जाता, ये खास समझिए, यहाँ पे बेस मेल्ट नहीं हुआ है, डायरेक्टली ड्रग ली जाती है, पाउडर उसको अच्छे से मिक्स किया जाता है विथ कोकोआ बटर। यहाँ पे बेस एज इट इज़ उसका जो सेमी सॉलिड फॉर्म है ऐसे फॉर्म में ही है और उसको ये ड्रग के साथ मिक्स किया जाता है कि ये मोर्टर के अंदर जो ड्रग है आप देख सकते हैं कि ये मोर्टर के अंदर रही ये ड्रग और ये जो है वो आपका कोकोआ बटर है। तो इसको अंदर डाल के प्रॉपर ये मोर्टर पेस्टल के अंदर आप मिक्स करते जाएंगे और फिर ये जो कॉम्प्रेशन मोल्ड है उसके अंदर ऊपर से ये जो धीरे धीरे ये मोल्ड के अंदर मटेरियल को फिल किया जा रहा है और फिर वहाँ पे यहाँ से ऊपर से जो प्रेशर डाल के इस टाइप के शेप के अंदर उसको जो है वो कन्वर्ट किया जाता है और फिर जब इजीली जो है वो इसके अंदर से आप एक्सपेल आउट कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं सिलेंडर में से और आपको जो भी आपने जिस टाइप के शेप वाला एंड साइज वाला मोल्ड सिलेक्ट किया होगा वो साइज एंड शेप के सपोजिटरीज आपको मिल जाएगी। तो ये है कॉम्प्रेशन मोल्डिंग। तो कॉम्प्रेशन मोल्डिंग के एडवांटेज सबसे पहले समझ लेते हैं। तो ये एकदम सिंपल टेक्निक लग, लगती है बिकॉज यहाँ पे क्या है आपको ना ही गर्म करना है कि नो हीटिंग, यहाँ पे हीटिंग की ज़रूरत नहीं है कोई, तो वो एक टाइम आपका सेव करेगा कि हीटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एकदम सिंपल टेक्निक है।
It gives the suppositories that are more elegant than hand moulded suppositories के हैंड मोल्डेड सपोजिटरीज के कंपेयर में उसका जो एलिगेंट है, मतलब कि उसका जो टेक्सचर है, ये वाले सपोजिटरी देखिए तो उसका जो एलिगेंट है उसका साइज एंड शेप आपको काफ़ी अच्छा मिलता है compare to the hand moulding suppositories. In this method the sedimentation of solid in the base is prevented. अब यहाँ पे हम मेल्टिंग नहीं करते जिसके कारण सेडिमेंटेशन जो नहीं होगा, because कई बार क्या होता है कि जब आप समझो कि ये मोट आपका चाइना डिश के अंदर जब मेल्ट करते हैं बेस को, तो बेस तो मेल्ट होता है, यहाँ तक समझो कि मेल्ट हो चुका है, जैसे उसके अंदर ड्रग डाल के दे तो ड्रग के पार्टिकल्स नीचे इस तरह से सेडिमेंट हो जाते हैं कि जैसे कोई सस्पेंशन के अंदर नीचे पार्टिकल का सेडिमेंटेशन होता है, वैसा जो है वो जब आप बेस को मेल्ट करते हैं, हीट करते तब ये प्रॉब्लम्स आते हैं। बट यहाँ पे कोई ऐसा जो बेस है उसके अंदर आप प्रिवेंट करवा सकते हैं सेडिमेंटेशन, because यहाँ पे बेस जो है वो डायरेक्टली सेमी सॉलिड ही रहेगा। चौथा एडवांटेज ये है कि suitable for heat labile medicaments. ये खास इंपॉर्टेंट कि कुछ ऐसे मेडिकेशंस होती है कि हीट लेबाइल होती है, हीट सेंसिटिव मटेरियल होते हैं, थर्मोलेबाइल होते हैं कि टेम्परेचर की उनके ऊपर इफेक्ट होती है कुछ ड्रग्स के ऊपर। तो ऐसे जो हीट सेंसिटिव ड्रग्स होती है उसके लिए ये सबसे सूटेबल टेक्निक है कि जहाँ पे सिंपल भी है, हीटिंग भी नहीं करना, सेडिमेंटेशन भी नहीं होता और प्रॉपर अच्छे साइज एंड शेप के सपोजिटरीज यहाँ पे आपको मिलते हैं। बट उसके कुछ डिसएडवांटेज है कि एयर एंट्रैपमेंट में टेक प्लेस, कि जब यहाँ पे प्रॉपर मिक्सिंग नहीं होता और समझो कि मिक्सिंग के दौरान समझो कि एयर एंट्रैपमेंट हो गया है तो आखिर तक वो एयर एंट्रैपमेंट रहेगा ये टेक्निक, ये जो सपोजिटरीज के अंदर। This air may cause the weight variation, कि इसके कारण क्या होगा कि समझो कि ये वाले सपोजिटरी का वेट, ये चारों के वेट करोगे तो कई बार आपको सेम वेट नहीं मिलेंगे, थोड़ा बहुत वेट वेरिएशन मिलेगा कि किसी अंदर एयर एंट्रैपमेंट हुआ है, किसी के अंदर एयर एंट्रैपमेंट नहीं हुआ, तो उस तरह से वेट के अंदर जो है वो प्लस माइनस वेट मिलेंगे आपको। तो ये वेट वेरिएशन का प्रॉब्लम आ सकता है जब एयर एंट्रैपमेंट होगा। तीसरा डिसएडवांटेज कि ड्रग और द बेस में भी ऑक्सीडाइज बाय दिस एयर. अब ये जो एयर एंट्रैपमेंट हुआ है वो एयर के कारण जो आपका बेस है या फिर आपकी जो ड्रग है उसका ऑक्सीडेशन जो है वो हो सकता है। तो ये तीन डिसएडवांटेज बनते हैं कॉम्प्रेशन मोल्डिंग टेक्निक के।
फिर बात आती है पोर मोल्डिंग की, जिसको फ्यूज़न मेथड कहा जाता है। तो ये सबसे पॉपुलर टेक्निक, सबसे पॉपुलर टेक्निक की जो लेबोरेटरीज के अंदर भी जब आप स्मॉल स्केल पर सपोजिटरीज बनाते हैं तो उस दौरान ये मोल्ड वगैरह आप यूज़ करते कि अलग अलग size and shape as well as जो कैपेसिटीज़ वाले, कि कुछ मोल्ड ऐसे होते कि उनके अंदर एक ग्राम की सपोजिटरी बना सकते हैं, कुछ मोल्ड ऐसे होते हैं कि जिसके अंदर आप दो ग्राम की सपोजिटरी बना सकते हैं। तो पोर मोल्डिंग के अंदर जो है वो प्लास्टिक या फिर मेटल के बने हुए मोल्ड जो है वो यूज़ किया जाता है। तो using a suppository mould which is made up of metal और plastic. Traditional metal mould are in a two half which are clamp together with a screw. कि जो ट्रेडिशनल मेटल के जो मोल्ड आते थे, ये इसकी बात कर रहे हैं कि उसके दो अलग-अलग पार्ट पोर्शंस होते हैं कि नीचे जो आप देख रहे हैं कि इसको समझिए कि आप ओपन करते हो तो ये उसका एक पोर्शन, ये एक दूसरा, और ये दोनों को आप ऐसे, ये जो स्क्रू होता है कि जो स्क्रू की बात हो रही है, तो ये स्क्रू जो आप देख रहे हैं कि ये वाला, कि ऐसे जो स्क्रूज होते हैं इसको यूज़ करके आप फिर वो दोनों एंड को अच्छे से जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। The melted mass of the drug and suppository base pour in this mould to make the suppositories. अब क्या किया जाता है कि आपका जो ड्रग प्लस बेस, ये दोनों का जो मिक्सचर आप बनाते हैं बाय मेल्टिंग, कि आपने बेस को भी मेल्ट किया और उसके अंदर ड्रग को मिक्स कर दी है, और वो जो तैयार हुआ जो आपका मास है, मेल्टेड मास जिसको हम कहते हैं, उसको यहाँ पे जो हॉल है उसके अंदर अच्छे से जो है वो पोर कर दिया जाता है। पोर करने के बाद उसको आप कूल करते हैं और कूल करने के बाद आसानी से ये सपोजिटरीज उसमें से जो है वो रिमूव कर लेते हैं आप। तो उसके स्टेप समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए द बेस इज़ मेल्टेड, कि जो भी आपका बेस है वो मेल्ट किया जाता है। तो ये वाला फर्स्ट स्टेप के अंदर देखिए कि आपने ये मोल्ड ले लिया है कि प्रॉपर सूटेबल मोल्ड की एक ग्राम या फिर दो ग्राम का जो कैपेसिटी जो रहती है उसके अकॉर्डिंग टू आपने मेल्ट जो आपका सपोजिटरी मोल्ड ले लिया है। तो सबसे पहले होता है मोल्ड सिलेक्शन, कि आपको समझो कि एक ग्राम की सपोजिटरी बनानी है तो एक ग्राम की कैपेसिटी वाला मोल्ड लीजिए, दो ग्राम की बनानी है तो दो ग्राम की कैपेसिटी वाला। फिर आप क्या करते हैं कि बेस को अच्छे से मेल्ट करते हैं and precautions are taken not to over heat it. तो जैसे हमने देखा था कि सपोजिटरी बेस का ओवर हीटिंग नहीं करना चाहिए, कि जिससे और स्पेशली जब आप कोकोआ बटर यूज़ करते हैं तो उसके अंदर जो स्टेबिलिटीज़ के प्रॉब्लम आते हैं कि जिसके कारण उसको ओवर हीटिंग ना करे, प्रॉपर 35 डिग्री के आसपास ही गर्म करके उसको अच्छे से मेल्ट कर लें। फिर drug is incorporated into it. फिर आप क्या करते हैं कि ड्रग मिक्स कर देते हैं। तो अब क्या होगा, ड्रग प्लस आपका जो बेस, मतलब कि ड्रग एंड एक्सिपिएंट का मिक्सचर यहाँ पे तैयार हो गया कि एक आपका ड्रग एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट और आपका excipient that is a suppository base. अब ये दोनों का अच्छे से मिक्सचर तैयार हो गया है तो उसको आप ये जो suppository बेस जो था, सॉरी जो आपका मोल्ड था उसके अंदर अच्छे से जो है वो पोर करते हैं। The molten liquid mass is pour, कि ये लिक्विड मास तैयार हो गया है उसको अब यहाँ पे पोर किया जाता है इनटू चिल्ड मोल्ड, कि ये मोल्ड को आप चिल करके रखते हैं, ठंडा करके रखते हैं कि जिससे जैसे आप इसके अंदर ये मटेरियल डालते हैं तो देखो इस तरह से प्रॉपर फिर से वो सॉलिडिफाई होना स्टार्ट करते हैं। और ये मोल्ड को एक ज़रूरी है कि अच्छे से लुब्रिकेट करके रखना कि lubricated if the cocoa butter और ग्लिसरोजिलेटिन बेस is use किया। अगर आप ग्लिसरोजिलेटिन बेस यूज़ करते हैं, कोकोआ बटर बेस यूज़ करते हैं तो उसको अच्छे से जो है वो आप लुब्रिकेट कर लें। तो लुब्रिकेट कर लिया आपने अच्छे से, उसके बाद इसके अंदर ये बेस को ऐड किया और फिर उसको जैसे ही आप सेट कराते हैं तो सॉलिडिफिकेशन हो जाता है। देखो इस तरह से प्रॉपर सॉलिडिफाई हुआ और जो एक्सेसिव मटेरियल होता है उसको जो आप ऊपर से स्क्रैप कर ले, ये देखो जो अच्छे से स्क्रैप कर रहे हैं तो अच्छे से ऊपर से जो एक्सेसिव जो कोकोआ बटर है या फिर जो आपका मिक्सचर है वो समझो कि ऊपर की ओर काफ़ी रहा है तो उसको आप निकाल दे और प्रॉपर जो है वो एक लेवल बना दे कि जिससे एक्सेसिव जो बेस है वो ऊपर की ओर ना रहे। After solidification the cone shape suppositories are then remove, कि आप एक पॉइंट यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं कि अच्छे से आप जो है उसको वहाँ से रिमूव कर ले। तो ये देखो जब आप ये मोल्ड को ओपन कर लेते हैं तो मोल्ड को ओपन करके ये सपोजिटरीज जो है वो प्रिपेयर हुई आप देख सकते हैं और उसको केयरफुली वहाँ से आप जो है वो निकाल सकते हैं। तो ये आसानी से पोर मोल्डिंग टेक्निक की जो फ्यूज़न टेक्निक है उससे जो सपोजिटरीज बनाई जाती है। तो mould is allowed to cool and settle, place in a refrigerator for 30 minutes to harden the suppository. Suppositories को जो हार्ड करनी है उसके लिए ये जो मोल्ड है उसके ऊपर से ये जो मटेरियल को स्क्रैप करके रेफ्रिजरेटर के अंदर 30 मिनट जितना आप रखते हैं और फिर उसको 24 आवर्स तक आप रेफ्रिजरेशन करेंगे to form the beta crystal of the cocoa butter. के आपने कोकोआ बटर यूज़ किया है तो ये कोकोआ बटर का जो बीटा स्टेबल फॉर्म आपको चाहिए तो उसके लिए 24 आवर्स तक आप अच्छे से उसको रेफ्रिजरेटर में ही रखेंगे।
Mould is taken out from the refrigerator and surface is trim off की जैसे कहा कि मैंने स्क्रैप करने की बात की या फिर उसको वहाँ से ट्रिम कर सकते हैं कि एक्सेसिव मटेरियल को वहाँ से आप ट्रिमिंग करके वहाँ से निकाल सकते हैं। And the mould is open and the suppositories are expel out and the mould by gentle pressure with the finger कि थोड़ा बहुत प्रेशर की यहाँ पे लिखा है कि जेंटल प्रेशर की बात हुई ऐसे मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, नहीं तो क्या होगा, ये आपके जो सपोजिटरीज है वो ब्रेक डाउन हो सकती है, उसका शेप बिगड़ सकता है। तो सामान्य थोड़ा सा प्रेशर यहाँ से ये पॉइंट पे थोड़ा प्रेशर देना होता है आपको, और वहाँ से थोड़ा सा प्रेशर दोगे कि तुरंत ये सपोजिटरीज जो है वो बाहर निकल जाएंगी और फिर उसको आप अच्छे से पैकिंग कर सकते हैं by using the various packing material. अब बात आती है लुब्रिकेंट्स की। तो पोर मोल्डिंग के अंदर जो लुब्रिकेंट्स यूज़ किए जाते हैं कि जिससे क्या होता है कि कई बार सपोजिटरीज के अंदर स्टिकिंग का प्रॉब्लम होता है कि जो आपका मोल्ड है तो मोल्ड के साथ आपका जो बेस है वो क्या करता है, स्टिक हो जाता है, स्टिकिंग का प्रॉब्लम आता है। तो ये स्टिकिंग के प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए ये लुब्रिकेंट्स खास ऐड किए जाते हैं कि कई बार स्टिकिंग के कारण क्या होता है, वेट वेरिएशन आता है कि कुछ मटेरियल मोल्ड के अंदर स्टिक हो जाता है तो सपोजिटरी का जो वेट है वो फिर रिड्यूस होता है। तो ऐसे प्रॉब्लम ना हो इसलिए प्रॉपर मोल्डिंग के दौरान ये लुब्रिकेंट्स यूज़ किया जाता है। Lubricants lubricating the cavities of mould is helpful in producing the elegant suppositories and free from surface depression. की जो सरफेस डिप्रेशन का प्रॉब्लम होता है, वेट वेरिएशन होता है, उसको अवॉइड करने के लिए लुब्रिकेंट्स जो है वो यूज़ किया जाते हैं। The lubricants must be different in nature from the suppository base, कि जो भी आपका suppository बेस है उससे ऑपोजिट नेचर वाला लुब्रिकेटिंग बेस यूज़ करना चाहिए, because it will be become absorb and will be fail to provide the buffer film between the mass and metal. कि जो आपका suppository बेस मतलब कि मास और मेटल का बना हुआ मोल्ड, तो दोनों के बीच में जो बफर फिल्म बनानी है, बफर फिल्म मतलब कि मास और मेटल के बीच में कोई रिएक्शन ना करवाए, तो ऐसे फिल्म बनाने के लिए ऐसे आपको मटेरियल यूज़ करने, जैसे कि थियोब्रोमा ऑयल है तो उसके लिए आप सूटेबल लुब्रिकेंट रहेगा सोप स्पिरिट। फिर ग्लिसरॉल जिलेटिन बेस है आपके पास, तो उस वक्त आप लिक्विड पैराफिन यूज़ कर सकते हैं।
तो लिक्विड पैराफिन और साथ में अराचिस ऑयल भी आप कई बार यूज़ करते हैं। फिर जो सिंथेटिक बेट्स जो फैट्स है और मैक्रोगोल्स वगैरह जिसको हम पॉलीथिलीन ग्लाइकोल कहते हैं, तो उसके लिए कोई लुब्रिकेंट्स की ज़रूरत नहीं कि जब हमने वो बेसिस के बारे में भी सीखा था तब उसका एडवांटेज था कि जब आप सिंथेटिक फैट्स या फिर मैक्रोगोल्स वगैरह को यूज़ करते तो उस वक्त आपको कोई लुब्रिकेंट्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये था lubricating the cavities using the proper suitable lubricant. तो फिर से एक बार याद रख लो, थियोब्रम ऑयल के लिए आप यूज़ करोगे सोप स्पिरिट, ग्लिसरोजिलिडिन के लिए लिक्विड पैराफिन या फिर अराचिस ऑयल यूज़ करेंगे। और जब आप सिंथेटिक फैट्स या फिर मैक्रोगोल्स को यूज़ कर रहे हैं तो no need of any type of lubricant material, because वहाँ पे वो बेजी ऐसे कि कोई स्टिकिंग का प्रॉब्लम जो है वो नहीं होता। फिर बात आती है ऑटोमेटिक मोल्डिंग मशीन्स की। तो ये वाला जो आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं, तो ये वाला जो मशीन है that is a automatic moulding machine की। ऑटोमेटिकली देखो कि ये जो बेस यहाँ पे ऊपर की ओर फिल किए होते हैं और नीचे ऑटोमेटिकली ये जो पैनल है वहाँ पे बेस जो है वो पोर होते जाते हैं और इस टाइप का आपको फिर जो मिलता है सपोजिटरीज का पूरा बैच पूरा आपको मिलता है कि ये जो बैच आप देख सकते हैं कि ये वाले बैच के अंदर बहुत सारे सपोजिटरीज के देखो, जैसे कोई एक मोल्ड है तो इस तरह के यहाँ पे, फिर ये दूसरा मोल्ड जैसा, तीसरा, चौथा, तो एटलीस्ट आप बहुत सारे मोल्ड यूज़ करें, वैसा सिर्फ डायरेक्टली एक ही मशीन से इस तरह से आप जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। कुछ मशीन्स तो ऐसे साइज़ के होते हैं कि जो आप वन आवर के अंदर एटलीस्ट दस हज़ार जितनी सपोजिटरीज जो है वो प्रिपेयर कर सकते हो। और जब उसके मोल्ड को ओपन करते तो इस टाइप के आपको ये प्रॉपर शेप में बनी हुई सपोजिटरीज मिलती है कि ये मशीन की कैपेसिटी ऐसी है कि वो एक घंटे के अंदर आपको एटलीस्ट टेन थाउजेंड जितनी सपोजिटरीज जो है वो बनाकर दे सकता है। तो ये थी चार इंपॉर्टेंट टेक्निक्स की जिससे आप जो है वो सपोजिटरीज बनाते हैं। नेक्स्ट लेक्चर रहेगा हमारा PART-7 कि जिसके अंदर हम सीखेंगे डिस्प्लेसमेंट वैल्यू इन SUPPOSITORY, कि जब सपोजिटरीज को आप बनाते हैं तो उस वक्त डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो इसके अंदर हम ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी का भी डिस्कशन करेंगे कि जो प्यासा कौवा वाली जो स्टोरी थी कि जो आपको शायद याद होगी, तो वो स्टोरी का भी हम जिक्र करेंगे कि जब आप डिस्प्लेसमेंट वैल्यू सीखेंगे, because इसका कि ये जो स्टोरी है उसका कॉन्सेप्ट ही यूज़ होता है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की कैलकुलेशन के अंदर। तो PART-7 वाला VIDEO LECTURE आप ज़रूर से देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा आपके लिए कि जिसके अंदर हम ये स्टोरी को डिस्कस करके प्रॉपर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे regarding the displacement value in SUPPOSITORY. तो ये था special lecture about the SUPPOSITORIES manufacturing कि उसके चार टेक्निक को हमने सीखा।
तो thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप HELPLINE नंबर है PHARMAROCKS का। एक्सेस कर सकते हैं study materials, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.